हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel anoop study में। मेरे प्रिय छात्रों, आज जो है कि हम लोग लेकर चलेंगे जो है कि अध्याय आपका बारह चलेगा, जो कि है वैद्युत रसायन है और अध्याय बारह। और अध्याय बारह में हम लोग जो भी अभ्यास थे उसको सोल्यूशन करेंगे और इस वीडियो में जो है कि टोटल जो है कि आपके पास जो है कि दस प्रश्नों का सोल्यूशन कराया जाएगा। और इसमें ज़्यादा आपके जो है कि ऑप्शनल है, सिर्फ जो है कि तीन और तीन जो है कि आपके क्वेश्चन है, तो हम लोग जो है कि तीन प्रश्नों का सोल्यूशन करेंगे और जो भी ऑप्शनल है ऑप्शनल को भी हम लोग टिक करते चलेंगे। और हाँ, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। और ये वीडियो यदि आपको ज़्यादा पसंद आती है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जो है कि शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, कह रहा है कि निम्न में से वैद्युत अपघट्य है, यानी कि क्वेश्चन नंबर वन जो है कह रहा है कि निम्न में से वैद्युत अपघट्य जो है कौन सा है। तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है चीनी है, बी दिया हुआ है ग्लूकोज है, सी दिया हुआ है यूरेनियम है, यूरिया है और डी दिया हुआ है सोडियम सल्फेट। तो इसमें जो वैद्युत जो अपघट्य है मेरे प्रिय छात्रों, क्वेश्चन नंबर पहले का ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है? डी, यानी कि सोडियम सल्फेट। क्या हो जाएगा? ये है आपका सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट, यानी कि जो वैद्युत अपघट्य जो हो आपका होता है, वैद्युत अपघट्य जो है आपका है सोडियम सल्फेट। ठीक है, चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर दो क्या है आप देखिएगा, कह रहे कि निम्न में से वैद्युत अनअपघट्य है, यानी कि क्वेश्चन नंबर जो दूसरा है इसमें से पूछ रहा है कि निम्न में से वैद्युत अन्य अपघट्य कौन सा है। यहां पर दिया हुआ है सोडियम क्लोराइड, बी दिया हुआ है कैल्शियम नाइट्रेट और आपका सी दिया हुआ है यूरिया, डी दिया हुआ है बेरियम क्लोराइड। तो इसमें जो आपका वैद्युत अनअपघट्य जो है आपका होगा option number C urea. Option number क्या है? सी है आपका यूरिया। ठीक है, आपका जो वैद्युत जो अनअपघट्य होगा वह है आपका यूरिया। चलिए इसी के साथ क्वेश्चन नंबर तीन देखिए। क्वेश्चन नंबर तीन केवल जो है कि आपके ऑप्शनल है। करें सोडियम क्लोराइड में जलीय विलयन में वैद्युत धारा प्रवाहित करने पर एनोड पर प्राप्त पदार्थ होगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर तीन जो है, क्वेश्चन नंबर तीन में ये कह रहा है कि सोडियम यदि क्लोराइड में जलीय विलयन में वैद्युत धारा प्रवाहित करें, यदि सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन यदि हो उसमें यदि वैद्युत धारा को यदि प्रवाहित करते हैं तो एनोड पर प्राप्त पदार्थ होगा। यानी एनोड जो होगा, एनोड दो प्रकार के कैथोड और एनोड आप पढ़े होंगे, उसमें जो आपका एनोड होगा, एनोड पर जो है कैसे पदार्थ आपके प्राप्त होंगे। तो आपका ऑप्शन नंबर ए है सोडियम जो है परमाणु, बी दिया हुआ है एन ए प्लस, सी दिया हुआ है सी एल माइनस और डी दिया हुआ है क्लोरीन गैस। तो आपका प्रश्न नंबर तीसरे का जो है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, क्लोरीन गैस। ऑप्शन नंबर क्या है? डी आपका करेक्ट है, क्लोरीन गैस। क्या प्राप्त होगा? क्लोरीन जो है गैस आपका प्राप्त होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर तीन का जो है ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। ठीक है, चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार है, फैराडे के वैद्युत अपघट्य के नियम निम्न में से किसे संबंधित, किससे संबंधित है? यानी कह रहा है क्वेश्चन नंबर चार कि फैराडे में वैद्युत जो अपघटन के नियम है निम्न में से किससे संबंधित रखते हैं, यानी किससे ये जो है कि संबंध रखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपसे पूछ रहा है। पहला दे रखा है धनायन का परमाणु क्रमांक, डी ऑप्शन दिया हुआ है ऋणायन का परमाणु क्रमांक, और सी ऑप्शन दिया हुआ वैद्युत अपघट्य का तुल्यांकी भार, और डी ऑप्शन दिया गया है धनायन का वेग। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो ऑप्शन नंबर सी है आपका करेक्ट है, वैद्युत अपघट्य का तुल्यांकी भार, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है आपका सी करेक्ट है, वैद्युत अपघट्य का अपघट्य का तुल्यांकी भार। क्या है? तुल्यांकी आपका भार, ये आपका क्या रहा आंसर, यानी कि वैद्युत अपघट्य का तुल्यांकी भार। तो इसी के साथ बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर पांच देखिए आपका क्या दे रखा है। देखिए दिया हुआ है एक विद्युत रासायनिक सेल में, यानी कि एक जो आपका विद्युत रासायनिक सेल होता है उसमें क्या उपस्थित होता है। एक विद्युत रासायनिक सेल में जो है क्या आपका उपस्थित होता है, उसमें देखिए चार ऑप्शन दिया गया है, स्थित ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है विद्युत रासायनिक सेल में, यानी क्या किसमें परिवर्तित होता है ये आपको से पूछ रहा है। डी बी दिया हुआ है गतिज ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है। सी दिया हुआ है रासायनिक ऊर्जा वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। डी दिया हुआ है वैद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। तो पांचवे का जो है ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, रासायनिक ऊर्जा जो है, ऑप्शन नंबर क्या है सी आपका करेक्ट है। रासायनिक, रासायनिक जो ऊर्जा है आपकी परिवर्तित होती है किसमें, वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। रासायनिक जो ऊर्जा है यह बदलती है किसमें, वैद्युत, वैद्युत ऊर्जा में। ठीक है, यानी कि रासायनिक जो ऊर्जा है वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। ठीक है, यानी कि रासायनिक ऊर्जा जो है किसमें परिवर्तित होती है, वैद्युत ऊर्जा में जो है आपकी परिवर्तित होती है। यानी कि आपसे पूछ रहा था कि एक विद्युत जो रासायनिक सेल होता है, यानी कि विद्युत रासायनिक सेल जो है किसको किसमें परिवर्तित करता है, तो आपकी रासायनिक जो ऊर्जा होती है उसे किसमें कन्वर्ट करता है, वैद्युत जो है ऊर्जा में परिवर्तित करता है। आप लोग सेल देखे होंगे। ठीक है, यहाँ पर बात करते हैं प्रश्न नंबर छह की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, ये भी आपका ऑप्शनल है। चलिए क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर छह में ये, ये पूछ रहा है कि जो फैराडे के प्रथम नियम के अनुसार इलेक्ट्रॉन पर विसर्जित आयन के भार यानी कि डब्लू का मान है, यानी कि विसर्जित आयन का जो भार डब्लू है वह किस, किसके बराबर आपका होता है। पहला ऑप्शन दिया गया है डब्लू बराबर जेड क्यू, बी ऑप्शन दिया गया है डब्लू बराबर ई एफ और सी ऑप्शन दिया गया है डब्लू बराबर जेड बटा में एफ गुणे आई टी और डी ऑप्शन दिया गया है जेड बार डब्लू बराबर होता है जेड एल। क्या दिया हुआ है? जेड एल। तो छह नंबर का क्वेश्चन नंबर ए करेक्ट है, यानी क्वेश्चन नंबर छह का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। डब्लू बराबर होता है जेड क्यू, डब्लू बराबर किसके इक्वल होता है? जेड क्यू के जो है कि आपका इक्वल होता है। ये है फराडे का क्या प्रथम नियम, यानी कि प्रथम नियम पूछ रहा था कि फराडे के प्रथम नियम के अनुसार इलेक्ट्रोड पर विसर्जित आयन के जो भार यानी कि डब्लू है उसका मान आपका होता है डब्लू बराबर होता है जेड क्यू। ठीक है, ये आपका जो है ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात क्या है, ध्यान दीजिएगा, करें एक फैराडे विद्युत का मान होता है। तो एक फैराडे जो विद्युत का मान होता है इसे आप लोग हमेशा याद रखिएगा, प्रश्नों का सॉल्यूशन करेंगे तो आपका ये आ सकता है। तो एक फैराडे विद्युत का जो मान होता है, एक फैराडे विद्युत का मान कितना होता है, ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम, बी दिया हुआ है दस के घात छह कूलाम, सी दिया हुआ है तीन दशमलव सात गुणे दस के घात आपका छह कूलाम, डी ऑप्शन दिया गया है छह दशमलव दो तीन गुणे दस के घात जो है कि तेईस कूलाम आपका होता है। तो इसमें से जो एक फैराडे विद्युत का जो मान होता है आपका होता है छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा, होता है छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम। ठीक है, एक फैराडे में जो है कि विद्युत का क्या है मान, यानी कि एक फैराडे विद्युत का जो मान होता है छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम आपका होता है। तो ये रहा आपका क्या क्वेश्चन नंबर सात का जो है ऑप्शन नंबर जो है आपका मेरे प्रिय छात्रों जो है कि आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, छियानवे हजार पाँच सौ जो है एक फैरेड जो विद्युत का मान होता है आपका होता है छियानवे हजार पाँच सौ। ठीक है, तो ये रहा कुछ प्रश्न नंबर सात तक के जो है प्रश्नों का सॉल्यूशन और जो भी ऑप्शनल थे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आठ नंबर से देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर आठ जो है आपके किस टाइप जो है सॉल्यूशन कराया जाएगा। तो चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न नंबर आठ की तरफ। और प्रश्न नंबर आठ जो है ज़्यादा प्रोसेस आपको नहीं करना है, बस छोटा सा ही आपका प्रोसेस है। करें कि M G C L two में मैग्नीशियम के एक ग्राम परमाणु निकालने के लिए कितने फैराडे की आवश्यकता होगी। बहुत सिंपल सवाल। मैग्नीशियम का जो एक ग्राम करेगी मैग्नीशियम में यानी कि M G C L two में जो है कि मैग्नीशियम के एक ग्राम परमाणु यदि निकालना होगा तो उसके लिए कितने फैरेड की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि जो कैथोड की अभिक्रिया होती है, यानी कि कैथोड की अभिक्रिया समझ लीजिए, अभिक्रिया, यानी कैथोड की अभिक्रिया में Mg पर आपका टू प्लस चार्ज होता है, ठीक है, आप प्लस टू ई पे माइनस आपका, ये कैथोड की जब अभिक्रिया इसमें कराई जाती है तो ये बनता है क्या, Mg, ठीक है। अब यहाँ पर आपका जो मैग्नीशियम है एक मोल है, कितना मोल, एक मोल है। यहाँ पर ये दो मोल है, कितना मोल, दो मोल है। और यहाँ पर आप जो मैग्नीशियम निकल रहा है, यानी कि ये ध्यान दीजिए क्वेश्चन में दे रखा है कि एक ग्राम परमाणु निकालने के लिए, तो यहाँ पर एक ग्राम परमाणु, एक ग्राम क्या है, परमाणु, ठीक है। अब यहाँ पर समझिएगा, चूंकि आपको पता होगा कि एक मोल बराबर होता है कितना, एक फैराड होता है। क्या होता है, एक फैराड होता है, ठीक है। यानी कि एक मोल बराबर होता है एक फैराडे लिख दिया हुआ, एक फैराडे, ठीक है। एक मोल बराबर कितना फैराडे, एक फैराडे है, तो जब दो मोल रहेगा तो यहाँ पर कितना फैराडे होगा मेरे प्रिय छात्रों, दो फैराडे। कितना फैराडे, दो फैराडे। तो आप लोगों को पता ही है कि मैग्नीशियम का जो परमाणु भार होता है आपका कितना होता है, 24 ग्राम प्रति मोल, यानी कि यानी कि 24 ग्राम प्रति मोल। ये आपका क्या है, मैग्नीशियम का जो है परमाणु भार होता है। तो यहाँ पर ये समझिए कि जब एक ग्राम परमाणु जब आपको निकालना होगा तो इसके लिए कितने फैरेड की आवश्यकता होगी, दो फैरेड की आवश्यकता होगी। और ये आपको पता है ये जो अभिक्रिया कराई गई है ये कैथोड की अभिक्रिया है। किसकी अभिक्रिया है, कैथोड की आपकी अभिक्रिया है। तो इससे में एक मोल है, यहाँ पर टू मोल है, वहां पर एक ग्राम परमाणु आपका निकालने के लिए कह रहा है तो एक ग्राम परमाणु आपका निकला, यानी कि दो मोल यहाँ पर हम उपस्थित है। आपको पता ही है कि एक मोल में आपका एक फैराडे होता है, इसलिए दो मोल में कितना फैराडे, दो फैराडे, यानी कि एक ग्राम परमाणु को निकालने के लिए आपको दो फैराडे की आवश्यकता होगी। समझ में आई बात, ठीक है। चलिए, तो ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है। यानी कि आप ऐसे भी कर सकते हैं, यानी 24 ग्राम जो है मैग्नीशियम को इकट्ठा करने यानी कि जमा करने के लिए आपको दो फैराडे की आवश्यकता होगी। यानी कि मैग्नीशियम के 24 ग्राम को जमा करने के लिए दो फैराडे की आवश्यकता होगी। आप ऐसे भी आप कह सकते हैं, या एक ग्राम परमाणु जो है आपको इकट्ठा यानी कि एक ग्राम परमाणु को बाहर निकालने के लिए जो आपके फैराडे की आवश्यकता होगी, दो फैराडे की आवश्यकता होगी, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सवाल था, तो आप लोग इसे याद रख लीजिएगा कैसे सोल्यूशन कराया गया है। और हाँ, कैथोड की अभिक्रिया जो है आप इसे ध्यान से देख लीजिएगा। तो इसी के साथ हम लोग ऑप्शन की बात करते हैं। तो प्रश्न नंबर जो आठ का है, प्रश्न नंबर आठ का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट मिल रहा है आपका। कितना फैराडे, दो फैराडे।
कितना फैराडे? दो फैराडे। तो ये रहा आपका क्या आंसर, यानी कि एक ग्राम परमाणु को जो है कि निकालने के लिए जो आवश्यकता होगा दो फैराडे की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो है ना बहुत मजेदार प्रश्न। इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं अगला प्रोसेस की तरफ चलते हैं, प्रश्न नंबर नौ का। यानी कि प्रश्न नंबर नौ जो है सोल्यूशन कैसे करना है आप लोग ध्यान दिए, बहुत ही छोटा है प्रश्न नंबर नौ भी। तो चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नौ की तरफ। करें कि A L C L three में A L C L, A L जो है सी एल जो है थ्री के विलयन में धारा प्रवाहित करने, आ, करके ऋणोद पर जो है कि पंद्रह, तेरह दशमलव पाँच ग्राम एल्युमिनियम, एल्युमिनियम की मात्रा है तेरह दशमलव पाँच ग्राम, याद रखिएगा, एकत्रित करने के लिए कितने कैथोड की आवश्यकता होगी। आपको दे रखा है कि तेरह दशमलव पाँच ग्राम जो है एल्युमिनियम एकत्रित करने के लिए कितने कैथोड की जो है कि आवश्यकता आपकी होगी। तो बस करना कुछ नहीं है, सबसे पहले हम लोग फाइंड करेंगे एल्युमिनियम का तुल्यांकी भार। क्या निकालेंगे? ए एल्युमिनियम का तुल्यांकी भार। एल्युमिनियम का क्या निकालेंगे? तुल्यांकी भार। तो एल्युमिनियम का तुल्यांकी भार बराबर होता है एल्युमिनियम का परमाणु भार चाहिए, किसका परमाणु भार? एल का परमाणु भार, परमाणु भार आबाटा में संयोजकता चाहिए। किसकी संयोजकता? एल की संयोजकता। यानी कि देखिए एल्युमिनियम का जब तुल्यांकी भार आप निकालेंगे तो एल्युमिनियम का परमाणु भार चाहिए, आबाटा में एल्युमिनियम की क्या संयोजकता। तो आपको पता ही है कि एल्युमिनियम का जो परमाणु भार आपका होता है आपका कितना होता है? सत्ताईस होता है। एल्युमिनियम का परमाणु भार सत्ताईस होता है, आबाटा में इसकी संयोजकता आपकी कितनी होती है? तीन। पहले हम लोग का कुछ इसके पिछले वाला जो चैप्टर चल रहा था उसमें हम लोग पढ़े थे, संयोजकता में आपको बताया गया था, हर एक चीज बताई गई थी कि संयोजकता का कितना होता है, परमाणु भार कितना होता है, तो ये सब आपको पहले ही बता चुका है, बता चुके हैं। तो तीन नवा सत्ताईस नौ, यानी कि जो एल्युमिनियम का तुल्यांकी भार आया आपका कितना आया? नौ आया। ठीक है, अब इसके बाद आपको फाइंड करना है ग्राम तुल्यांकी, तुल्यांकों की संख्या। क्या निकालना है? ग्राम तुल्यांकों, ग्राम तुल्यांकों की संख्या, यानी कि ग्राम तुल्यांकों की भार पता करना है। क्या पता करना है? संख्या निकालें, ग्राम तुल्यांकों की संख्या। तो ग्राम तुल्यांकों की संख्या बराबर होता है टोटल एल्युमिनियम का एकत्रित भार। टोटल जो है एल्युमिनियम का क्या? एकत्रित भार, यानी कि लिखेंगे आप कुल, आप लिखेंगे कुल एकत्रित, कुल एकत्रित एल्युमिनियम का भार, कुल एकत्रित एल्युमिनियम का क्या भार, यानी कि कुल टोटल जो है एल्युमिनियम का भार जो है कितना एकत्रित है आपको वो चाहिए। अब बाटा में चाहिए एल का तुल्यांकी भार, एल्युमिनियम का क्या चाहिए, तुल्यांकी भार। तो आपका कुल जो एकत्रित भार है, एकत्रित जो एल्युमिनियम का भार है आपका दे रखा है तेरह दशमलव पाँच, तेरह दशमलव कितना दे रखा है? पाँच। बाटा में आपका जो यहाँ पर देखिए एल्युमिनियम का तुल्यांकी भार कितना आया है? नौ, तो बाटा में नौ। आई यहाँ पर तेरह दशमलव पाँच को यदि हम लोग नौ से डिवाइड करते हैं तो आपका मिलेगा वन पॉइंट कितना? फाइव, ठीक है। यानी कि आपका जो तुल्यांकी भार पता हो गया, यानी कि ग्राम तुल्यांकी भार, यानी कि आपका जो ग्राम तुल्यांकों की संख्या जो है आपका वन पॉइंट फाइव। तो एक ग्राम तुल्यांक में आपका कितना फैरेड होता है, ध्यान दीजिएगा, एक ग्राम चूंकि एक ग्राम तुल्यांक बराबर होता है एक फैरेड, यानी कि जब एक ग्राम तुल्यांक रहेगा तो बराबर होता है एक फैराडे के, ठीक है। तो आपका कितना ग्राम तुल्यांक है, तो इसलिए जो है कि आपका वन पॉइंट जो है फाइव ग्राम तुल्यांक बराबर, ध्यान दीजिएगा एक ग्राम तुल्यांक बराबर एक फैराडे होता है तो 1.5 तुल्यांक ग्राम निकला है, यानी कि जो तुल्यांकों की संख्या जो निकला है 1.5 ग्राम है, तो यानी कि 1.5 ग्राम तुल्यांक बराबर हो जाएगा एक फैराडे गुणे जो है कि आपका हो जाएगा 1.5 बराबर हो जाएगा 1.5 क्या फैराडे, यानी कि इतना जो है आपका होगा। यानी कि जो एल्युमिनियम एकत्रित करना होगा 13.5 ग्राम जो एल्युमिनियम एकत्रित होगा उसके लिए जो है कि 1.5 फैराडे जो है कि आपको चाहिए। यही ना पूछ रहा था क्वेश्चन में कि यानी कि कितने फैराडे की आवश्यकता होगी, तो 1 पॉइंट जो है कि 5, यानी कि क्वेश्चन नंबर 9 का जो है ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है मेरे प्रिय छात्रों, सी आपका करेक्ट है, यानी कि आपका हो जाएगा 1.5 फैराडे, ठीक है। तो ये सब चीजें आप लोगों को पता चल गई होगी, तो ये आपका प्रोसेस रहा, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं अंतिम प्रश्न की तरफ, यानी प्रश्न नंबर जो है आपका 10। देखिए प्रश्न नंबर 10 क्या है, बहुत ही सिंपल सवाल है, ज्यादा आपको दिक्कत होने वाली नहीं है। तो चलिए हम लोग देखते हैं प्रश्न नंबर 10 का सोल्यूशन। तो चलिए इसी के साथ हम लोग आते हैं आ, इस वीडियो का ये जो है कि आपका अंतिम क्वेश्चन, इसके बाद हम आपके साथ हाजिर होंगे प्रश्न नंबर 11 के साथ। तो चलिए दे रखा है कॉपर सल्फेट के विलयन में तीन दशमलव जीरो छह एम्पियर, देखिए इसमें धारा जो है प्रवाहित हो रही है, धारा आई जो है प्रवाहित हो रही है three point zero six ampere की।
ठीक है, यानी कि जो धारा प्रवाहित हो रही है 3.06 एम्पियर की जो है कि धारा प्रवाहित हो रही है। धारा एक घंटे तक प्रवाहित करने पर, ध्यान दीजिएगा टाइम जो दे रखा है एक घंटा, क्या दे रखा है, एक घंटा। तो एक घंटे को यदि हम लोग सेकेंड में बदलेंगे तो आपको पता ही है कितना हो जाता है, छत्तीस सौ सेकेंड हो जाता है। ठीक है, टाइम हो गया। इसके बाद क्या दे रखा है, पूछ रहा है क्या कि यानी कि एक घंटे तक धारा प्रवाहित करने पर एकत्रित कापर जो है कितना होगा। कापर का परमाणु भार दे रखा है आपका तिरसठ, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको पता है कि फैराडे के नियम से जो होता है W बराबर होता है आपका जेड I T. Faraday के नियम से यहाँ पर लिख देता हूँ, फैराडे के नियम से, यानी फैराडे के नियम से जो होता है W बराबर होता है जेड आई टी. ठीक है, और यहाँ पर आपका जो जेड बराबर होता है आपका होता है तुल्यांकी भार। क्या चाहिए, यानी कि आपका होता है तुल्यांकी भार, तुल्यांकी भार यानी कि ई आप बटा में होता है छियानवे हजार पाँच सौ। ये आपका सूत्र, यानी कि जेड बराबर होता है ई बटा में छियानवे हजार पाँच सौ, जो कि आपका ई जो है आपका तुल्यांकी भार है। आप किसका तुल्यांकी भार पता करना है, कापर दे रखा है ना क्वेश्चन में, तो कापर का आपको चाहिए क्या, तुल्यांकी भार। तो यहाँ पर सबसे पहले जेड का वैल्यू तभी हम लोग निकाल सकते हैं जब आपको पता होगा तुल्यांकी भार। और किसका तुल्यांकी भार, कापर का। यहाँ पर सबसे पहले हम निकालेंगे कापर, कापर का तुल्यांकी भार। तो कापर का तुल्यांकी भार बराबर आपका क्या होता है फार्मूला, परमाणु भार चाहिए, किसका परमाणु भार, कापर का परमाणु भार चाहिए। तो कापर का परमाणु भार कितना दे रखा है, तिरसठ। आप बाटा में संयोजकता चाहिए तो संयोजकता कितनी है, दो, और इसको हम लोग डिवाइड करेंगे, दो तीन ये छह हो जाएगा, दो एकम दो हो जाएगा, आप पॉइंट कितना फाइव, यानी इकतीस दशमलव पाँच, इकतीस दशमलव कितना हुआ पाँच। तो जो तुल्यांकी भार यानी कि ई का जो मान निकला हुआ है आपका हुआ इकतीस दशमलव पाँच। तो यहाँ पर हम लोग यदि रख देते हैं तो इकतीस दशमलव पाँच बाटा में आपका हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों छियानवे हजार पाँच सौ। ठीक है, इतना जो है कि आपका फाइंड हुआ। इसके बाद इसको यदि आप सोल्यूशन करते हैं तो टोटल आपका मिलेगा बत्तीस, यानी sorry three point three point two गुणे टेन टू पावर आपका हो जाएगा minus four. Ten to power कितना हो जाएगा, माइनस फोर। यहाँ पर इससे जो है कि इसमें आप डिवाइड करेंगे और डिवाइड करने के बाद जो भी आपका पॉइंट होगा, पॉइंट यदि इधर जाता है तो आप इधर करेंगे और यदि पॉइंट आपका इधर आता है तो आप उधर खसकाएंगे, तो आपका होगा दस घात माइनस चार पे। तो आप जो है फिजिक्स में पढ़े होंगे कोटिमान को कैसे बदला जाता है, तो आप ही तभी आप यहाँ पर चेंज कर पाएंगे। ठीक है, चलिए इसका बाद, इसके बाद जेड का वैल्यू फाइंड हो गया। अब बस कुछ मत कीजिए, अब बस मान रखिए यहाँ पर, तो W बराबर हो जाएगा मेरे प्रिय छात्र जेड। जेड का वैल्यू क्या है, three point two into ten to power minus कितना फोर, मल्टीप्लाई आई, आई जो है धारा 3.06 की धारा है, गुणे जो टाइम है आपका 3600 सेकेंड है, ठीक है, 3600 सेकेंड। यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करके आप देख सकते हैं कहीं मिस्टेक ना हो, ठीक है, आप कैलकुलेटर द्वारा आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। आपका टोटल आएगा पैंतीस हजार दो सौ इक्यावन दशमलव दो, यानी कि आपका आएगा पैंतीस हजार दो सौ इक्यावन दशमलव दो गुणे दस के घात आपका हो जाएगा माइनस चार। आप कैलकुलेट द्वारा कर सकते हैं, आपका आप जो है कि मेरा मल्टीप्लाई कहीं गलत ना हो, आप जो है एक बार मल्टीप्लाई करके चेक, चेक कर सकते हैं, ऐसे ही मल्टीप्लाई कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर डब्लू बराबर हो जाएगा, देखिए पॉइंट यहाँ पर है तो आप कोठीमान में पढ़े होंगे कि जब पॉइंट यहाँ पर इधर से इधर यदि पॉइंट को देखिए इधर आप ले चलेंगे पॉइंट को तो आपका घात जो भी होगा प्लस में जाता है, और यदि उस साइड ले चलेंगे पॉइंट को तो आपका माइनस में जाता है। देखिए तो इधर आएगा तो इसमें घात एक दो तीन चार यानी कि तीन दशमलव पाँच दो पाँच करेंगे आप, गुणे दस के घात माइनस चार है। अगर इधर पॉइंट जा रहा है तो यहाँ पर प्लस चार जुड़ेगा, और यदि इधर जाता तो यहाँ पर माइनस चार आपका घटता। यहाँ पर डब्लू बराबर हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव टू, ठीक है, और ये आपका टोटल घट के जीरो यानी कि जीरो, दस घात जीरो यानी कि एक, इतना आपका क्या हो जाएगा ग्राम। समझ में आई बात, यानी कि तीन दशमलव पाँच दो। अब देखिए इसके निकटतम कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, इसके निकटतम जो भी ऑप्शन होगा वही ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर जो है बी आपका करेक्ट मिल रहा है थ्री पॉइंट सिक्स ग्राम, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या है बी आपका करेक्ट है थ्री पॉइंट सिक्स ग्राम, यानी कि थ्री पॉइंट फाइव टू है तो वहां पर सिक्स ग्राम दिया हुआ है। यहाँ पर हमको लग रहा है मल्टीप्लाई कहीं मेरी मिस्टेक है तो आप सही कर लेंगे, ठीक है। तो निकटतम मान यहाँ पर देख लीजिएगा कौन सा निकटतम मान आपका मिल रहा है। पॉइंट के पहले वाला मान सही होना चाहिए, उसके बाद वाला जो मान भले ही अलग अलग हो, लेकिन पॉइंट के पहले वाला मान आपका सही होना चाहिए। तो ये रहा प्रोसेस प्रश्न नंबर जो है कि 10 तक के प्रश्नों का सोल्यूशन रहा मेरे प्रिय छात्रों। और हाँ, यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को जाते जाते जो है कि लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।